Hello guys, welcome to this special video Hindi to English daily conversation sentences, जिसमें हम आपको सिखाते हैं आपकी ज़िंदगी से जुड़ी इंग्लिश, यानी कि ऐसे sentences जो आप अक्सर हिंदी में बोलते हो और कहीं ना कहीं स्ट्रगल करते हो कि इसकी इंग्लिश क्या होगी। तो शायद ऐसे ही एक सेंटेंस जिसके बारे में आप स्ट्रगल कर रहे हो आपको इस वीडियो में मिल जाए। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा और आज के इस वीडियो में हम सिखाएंगे आपको 20 नए sentences. तो सिर्फ ये आज के 10 या 12 मिनट आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं और आपको एक इंग्लिश की ऐसी लैडर पे चढ़ा देंगे जिसपे आपकी इंग्लिश एक नए मुकाम पे ज़रूर पहुंचेगी। सो, Channel को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए एंड हमारे साथ परमानेंट कनेक्ट हो जाइए। First sentence on the screen is झूठ मत बोलो। अब झूठ मत बोलो को अक्सर जब इंग्लिश में बोला जाता है तो अक्सर लोग मिस्टेक्स करते हैं, डोंट टेल अ लाई। पर ये चीज़ जो है हैबिट की बात होती है। अगर आप किसी सिचुएशन में डेली कॉन्वर्सेशन में आपसे कोई झूठ बोल रहा है और आप बोलते हो कि मुझसे झूठ मत बोलो, सच बताओ, तो उस केस में आप डोंट टेल अ लाई की बजाय डोंट लाई बोलेंगे। So what would be its English? Don't lie. झूठे बहाने मत बनाओ। अलग अलग बहाने बना के अगर हम किसी से बचना चाहते हैं, किसी सिचुएशन को इग्नोर करना चाहते हैं, तो हम बोलते हैं कि झूठे बहाने मत बनाओ। डोंट मेक लेम एक्सक्यूजेस। झूठे बहानों को क्या बोलते हैं? लेम एक्सक्यूजेस। मुझे अपना हाथ दो, ये कब बोलोगे? प्यार से नहीं बोलोगे कि मुझे अपना हाथ दो, मुझे पकड़ना है। नो, मुझे अपना हाथ दो। मान लीजिए आप किसी पहाड़ी पे चढ़ रहे हो और सामने वाला बंदा ऑलरेडी चढ़ चुका है पहले और आप बोल रहे हो कि मुझे अपना हाथ दो, मैं भी तुम्हें पकड़कर ऊपर चढ़ाता हूँ। तो कहीं भी आप ऐसे रास्ते में, पथरीले रास्ते में जा रहे हो and a person holds your hand so that आपको वो संभाल पाए। So give me your hand, give me your hand. मेरा हाथ संभाल के पकड़ो। और अगर आप नीचे हो और आप उसको बोल रहे हो कि प्लीज़ मेरे को ध्यान से पकड़ो, कहीं मैं गिर ना जाऊं, hold my hand carefully, just hold my hand carefully. मुझे सच में डर लग रहा है, एग्ज़ाम आने वाले हैं, मुझे सच में डर लग रहा है। कुछ भी आपकी लाइफ में प्रॉब्लम आने वाली है और आपको उसके बारे में डर लगता है, तो इस सिचुएशन में आप बोलते हो I am literally scared, I am literally scared. तुम्हें धैर्य रखने की ज़रूरत है। अगर आप थोड़ा सा अपने मेंटल लेवल को नहीं सुधार पाते और अपने मेंटल से आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हो, तो सामने वाला पर्सन आपको बोलता है कि या तुम्हें धैर्य, धीरज रखने की ज़रूरत है, अपने माइंड को बैलेंस रखो। So you need to be patient, you need to be patient. ये अपने आप रुक जाएगा। फॉर एग्जाम्पल आप कुछ भी कोई चीज़ के बारे में बोलेंगे, ये ये अपने आप रुक जाएगा। पंखे को छेड़ो मत, ये अपने आप रुक जाएगा। आप छेड़ के उसको अगर किसी चीज़ को बंद कर रहे हो या ऑल सेट कि आप मान लीजिए किसी के खून निकल रहा है, ब्लीडिंग स्टॉप, तो वो किसी तरीके से उसको स्टॉप करने की कोशिश कर रहा है, इसको छेड़ो मत, ये अपने आप रुक जाएगा। It will stop on its own, it will stop on its own.
अब वो समय आ चुका है कि तुम इसके बारे में सोचो। बहुत बार हम कहते हैं कि अब बिल्कुल सही समय आ चुका है कि तुम्हें इसके बारे में सोचना चाहिए या तुम इसके बारे में सोचो। So it's high time you think about it. High time वो टाइम होता है जो आपकी लाइफ में बहुत एज पे पहुंच जाता है टाइम, और उसके बाद अगर आप उसके बारे में सोचोगे तो शायद बहुत देर हो जाएगी। कोई देर नहीं हुई है तो हम कहते हैं it's not too late. It's not too late. किसी भी काम को करने में अगर आप कहते हैं कि बहुत देर हो गई यार, अब तो, अब तो बुढ़े हो गए, अब क्या करेंगे। So it's not too late. No age, age is just a number. एक और है age is just a number, कि जो इंसान की उम्र होती है ना वो सिर्फ एक नंबर होता है। अगर करने पे आ जाए तो हम कुछ भी कर सकते हैं। मेरी मम्मी ने मुझे गुस्से भरी नज़र से देखा। बहुत बार जब मम्मी गुस्से से देखती है तो बच्चे सिर्फ उस लुक से, उस नज़र से समझ जाते हैं कि मम्मी क्या कहना चाहती है और या मम्मी हमारे बिहेवियर से खुश नहीं है। तो बॉडी लैंग्वेज की बहुत पावर होती है। तो मेरी मम्मी ने मुझे गुस्से भरी नज़र से देखा। My mother gave a glaring look at me. My mother gave a glaring look at me. ये सीरियल कितनी देर चलेगा? मान लीजिए आप कुछ देख रहे हो सीरियल, या कोई सीरियल देख रहा है और आपको उससे बात करनी है या आपको उसके साथ कहीं जाना है, तो आप पूछ रहे हो कि ये कितनी देर चलेगा। How will, how long will this serial run? How long will this serial run? मेरे पैर सुन्न हो चुके हैं। सर्दी की वजह से कई बार आपके पैर सुन्न हो जाते हैं। कई बार आप अगर लगातार बैठे हो, काफ़ी देर से लगातार बैठे हो, बैठ के काम कर रहे हो, तब भी आपके पैर बैठे बैठे सुन्न हो जाते हैं। My feet are numb. My feet are numb. Numb में बी जो है वो साइलेंट है, so don't pronounce numb. My feet are numb. इसके जैसी तो कोई बात ही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कहते हो कि यार मैं तुम्हारे घर आऊँगा, यार तू, तू क्यों, मैं ही आ जाता हूँ तुम्हारे घर, तो वो कहता है कि या तो और भी अच्छी बात है, इसके जैसी तो कोई बात ही नहीं है। There is nothing like it. There is nothing like it. तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर पाए? अगर आपके साथ किसी ने कुछ बुरा किया या आपकी एक्सपेक्टेशंस के अगेंस्ट किया, तो तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते थे, कैसे सोचा तुमने मेरे बारे में ऐसा कर, करने का। How could you do this to me? How could you do this to me? उबासी लेना बंद करो। उबासी लेना बंद करो। Stop yawning. Stop yawning. ये मकान किराए के लिए खाली है। This house is to let. हम किराए के मकान में रहते हैं। We live in a rented house.
ऐसा करना आसान नहीं होगा। ये कब बोलते हो कि अगर आप कहते हो कि ये कर रहे हो तो ये मुश्किल है, इतना आसान नहीं है जितना तुम सोच रहे हो। It won't be easy to do. घबराओ मत। Don't panic, take it easy, don't panic. ये तो पलक झपकते ही हो गया। It happened in the blink of an eye. So guys, that was it for today's video and I hope आज के इस वीडियो से आपने ज़रूर कुछ नया सीखा है और आपके साथ एक नए वीडियो के साथ दोबारा मिलेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, so that we get connected once again. Bye bye.